नमस्कार किसान भाई, आज हम वहां पहुंच चुके हैं जहां पर आप सभी को इंतज़ार था। जो एक युवा पहले बम्बई में नौकरी करता था, वो नौकरी छोड़कर अपने गांव में डेयरी फार्म की शुरुआत कर कर आज वो महीने का लाखों रुपए कमा रहे हैं और उनकी खुद की कंपनी भी है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, आज हम उनका इंटरव्यू लेंगे। सर, आपका परिचय दीजिए किसान भाइयों को।
मेरा नाम विकास कोठारी है और ये मैं केकड़ी से ही हूँ। और हम लोग को ये 3 साल हो गए हैं इसको डेयरी फार्म को करते हुए। और स्टार्टिंग में हम लोग मतलब हमने खुद के लिए ही गायें रखी कि घर के हिसाब के लिए कि हाँ कि हम खुद ही अच्छा दूध पिएँ। लेकिन धीरे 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 लगा कि आज मार्केट में इतना सब मिलावटी दूध आ रहा है, तो लोगों को भी मतलब अपने मिलने वाले हैं उनके लिए भी हमने एक एक दो दो गाय करके कही। और जैसे जैसे लोगों की डिमांड आती रही वैसे वैसे हम लोग एक गाय बढ़ाते रहे। और हमने स्टार्टिंग किया था मार्केट में 15 लीटर करीब से, आज हमारा मार्केट में 175 करीब दूध जा रहा है, 175 लीटर करीब।
इनकी एक खुद की कंपनी भी है, खुद ही पैकिंग करते हैं, मार्केट में सप्लाई करते हैं। सर, आपने डेयरी फार्म से आने से पहले आप क्या करते थे सर?
मैं उससे पहले 2010 में मैं बॉम्बे था, नौकरी करता था। फिर वहाँ से कोई कारणवश आना हुआ और यहाँ आके हम लोगों ने जैसे किराना का व्यापारी हूँ मैं, तो किराना का काम किया। फिर उसके बाद में हम लोगों ने धीरे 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 गायें रखी, खुद के लिए रखी थी। और ये ज़मीन हमने ली हुई थी 7 साल पहले ही। तो यहाँ पे सोचा कि हम लोगों ने आराम से शुद्ध खाएँ, बढ़िया खाएँ घर के हिसाब से। तो हम लोगों का दिमाग चला कि यार गायें रखी जाए, पहले अपन अपने लिए रखें, फिर धीरे धीरे उसको कॉमर्शियल बेस किया हम लोगों ने, प्रोफेशनल। तो आज मार्केट में हम लोग बढ़िया ऑर्गेनिक प्योर दूध सप्लाई करते हैं।
आते हैं तो आपको कौन सी सावधानी रखनी चाहिए, तो आज हम सर से जानेंगे। सर, आप सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम नितिन राठी है और केकड़ी के रहने वाले हैं हम। और ये मेहरूकला में अपना फार्म खेत था अपना ये, तो अपने आज से 3 साल पहले यहाँ पे स्टार्ट किया है ये काम डेयरी फार्म का।
तो आपने जब 3 साल पहले डेयरी फार्म की शुरुआत की तो उससे पहले सर आप क्या करते थे?
नहीं, उससे पहले हमारे पास गायें थी, केकड़ी में ही रखते थे हम, पर वहाँ पे क्या है थोड़ी समस्या रहती थी, चारे को स्टोर करने की जगह की, खुले में गायें नहीं रह सकती थी तो वहाँ बीमारियाँ ज़्यादा रहती थी। गंदगी में बाहर छोड़ते थे हम गायें तो मतलब कुछ भी गंदा खा लेती थी। तो फिर हम यहाँ दूर लगाने का सोचा कि भाई शहर से थोड़ा दूर है, शांति रहती है, गायें भी आराम से बैठती है, इसलिए।
और आपने सर्वप्रथम कितने पशुओं से शुरुआत की थी?
हमारे पहले वहाँ पे 13 गायें थी केकड़ी में, फिर यहाँ पे लेके आए और वहाँ पे 13 गायों में मेरे को कुछ नुकसान भी हुआ क्योंकि 4-5 गायें हमारे वहाँ पे मर भी गई थी। वहाँ पे कोई पॉलीथीन खाने से मर गई और वहाँ पे क्या है वो चिचड़े नहीं होते हैं, चिचड़ों की वजह से भी मुझे नुकसान हुआ।
हाँ,
2 पशु तो मेरे चिचड़े की वजह से ही मर गए।
अभी आपके पास कितने गायें हैं इस फार्म में?
अभी यहाँ पे फार्म में हमारे पास 70 गायें हैं।
तो किसान, अगर कोई किसान भाई फार्म की शुरुआत करना चाहते हैं तो उसको सर्वप्रथम कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए जिससे कि उसको नुकसान नहीं हो?
70। सावधानी सबसे बढ़िया अच्छी ब्रीड की गायें लें जिसमें दूध अच्छा हो और अच्छी क्वालिटी का दूध हो उसमें, तो उसको फ़ायदा मिलेगा।
आपके पास कौन सी कौन सी नस्ल की गायें हैं अभी?
अभी अपने पास सभी तरह की नस्ल की गायें हैं, HF है, राठी है, साहिवाल है,
आप ये बताइए कि ये कौन सी नस्ल की है?
ये है सब गिर नस्ल की गाय है, गिर नस्ल की गाय है। ये है HF नस्ल की गाय है।
तो जैसा कि आपने बताया कि ये गिर गाय की नस्ल है, तो सर्व पहले ही भी थी आपने यह फार्म खोलने के बाद में खरीदी?
हाँ, नहीं, फार्म खोलने के बाद खरीदी थी
तो इसकी किसान भाइयों को लागत कितनी आती है खरीदने की,
ये। हमने खरीदी साहब 65,000 रुपये में खरीदी थी।
और इसका कितने लीटर दूध होता है?
इसके 5 लीटर दूध होता है एक टाइम का,
तो कुल मिला के सुबह शाम का दोनों का 10 लीटर दूध हो जाएगा।
10 लीटर दूध हो गया।
तो इसकी दूध में हमने सुना है कि गिर गाय की दूध में गुणवत्ता रहती है।
नहीं, दूध में जो भी हम लेते हैं, गिर हो कोई भी हो, उसके खान पीन पे वो रहता है गुणवत्ता का। और दूसरा हमारे जो A2 milk वाली गाय है ये, और ये HF है, इसमें भी A2 milk गाय है, क्योंकि हम वो सीमन ही A2 milk वाला ही यूज़ करते हैं कि हम ये सब हमारे यहीं की ब्रीड की गायें हैं और इसमें जो गाय में A2 milk होता है वही सीमन हम यूज़ करते हैं।
सर, हमने आपका शेड का मतलब सेटअप देखा तो इसकी हाइट ज़्यादा है, हमें ऊंचाई ज़्यादा है, तो ये क्यों है, इसका क्या कारण है?
ये हाइट इसलिए ज़्यादा ली ताकि इसमें पशुओं को गर्मी कम लगे, गर्मी हो सर्दी हो बरसात हो सब में इसमें बचत है। दूसरा उससे ये जो पशु जब ये जुगाली करते हैं तो इसमें अमोनिया गैस निकलती है, तो ये ऊपर हाइट हमेशा वो ऊपर उठती है, इसलिए हाइट ऊंची ली इसकी।
और ये सिस्टम किस चीज़ का है सर?
ये है फोगर सिस्टम है, ताकि गर्मियों के समय में इनको जब लू चलती है तो इससे बचत होती है। बिल्कुल फार्म का अंदर का टेम्परेचर बाहर से कम से कम भी 10 डिग्री टेम्परेचर डाउन हो जाता है।
अगर बाहर 50 डिग्री टेम्परेचर है तो अंदर
बाहर 45 है तो यहाँ 35 से 30 के 35 के बीच में रहेगा।
जिसमें पशुओं को बीमार पड़ने की
बीमारी की, लू की समस्या नहीं हो, गर्मी की समस्या नहीं होती है। स्ट्रेस में तनाव रहित रहती है। पशु तनाव रहित रहेगा तभी अपने ये डेयरी फार्म सफल होगा। आपके हिसाब
तो सर आप हमें ये बताइए कि पशुओं को आहार खिलाते समय कितने बजे सुबह खिलाना चाहिए, शाम को कितने बजे, उसकी क्या प्रोसेस रहती है, पूरी बताइए किसान भाई।
ये पशुओं को आहार खिलाने का टाइमिंग रहता है, दुआरी के जस्ट बाद देना चाहिए। तो उसमें क्या होता है, पशु जैसे दुआरी होके आता है तो उसकी थोड़ी एनर्जी डाउन हो जाती है, तो उसको तुरंत एक तो आहार मिल जाता है, दूसरा पशु खड़ा रहता है 1 घंटे तक, तो उससे अपने को मेस्टाइटिस रोग होने की समस्या ख़त्म हो जाती है। वो पशु खाते टाइम 1 घंटे खड़ा रहना चाहिए दुआरी होने के बाद, तो अपन उसको उस टाइम में जाता है।
तो प्रोसेस क्या रहता है, मतलब कौन सा आहार खिलाना चाहिए जिससे कि किसान भाइयों के पशुओं में दूध की वृद्धि हो?
इसमें रहता है जैसे 20-30% तो अपने सूखा भूसा हो गया, और 40% से 60% अपने को ग्रीन फॉडर चाहिए, और 5% से 7% अपने को अनाज दाना चाहिए। तो ये होता है इसका पूरा आहार। ये इसको साइलेज बोलते हैं साहब, मक्के का अचार बोलते हैं अपन। जो मक्का होता है ग्रीन, उसको मतलब ग्रीन में ही कट किया करके और
पूरा दूधे दूधे मक्के हो जाते हैं, तो उसी टाइम कट करके और पूरा इसको बंडल पैक करके और हवा और पानी से
हाँ,
एयर टाइट कर दे।
बिल्कुल बचाना है और उसको रख दें तो वो 18 महीने तक उसका कुछ ख़राब नहीं होता। और आप उसको जैसे आपके पास चारे की अवेलेबिलिटी कम है तो आप उसको काम में ले सकते हैं। तो ये स्टॉक के अंदर अपन कभी भी बना के और रख लें तो मतलब ये है कि आपके चारे की कमी कभी भी हो तो ये पूर्ति कर देगी
18 महीने तक इसकी
18 महीने तक।
18 महीने तक। मतलब पूरा पैकिंग होना चाहिए, एयर टाइट होना चाहिए, सावधानी रखनी चाहिए, उसमें पानी नहीं लगना चाहिए, हवा नहीं लगनी चाहिए।
पैकिंग में सावधानी रखनी चाहिए।
अगर पानी हवा लगती है तो इसमें फंगस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
तो ये अगर आप इससे सही तरह से पैकिंग करते हो, उसके हवा नहीं लगती है, पानी नहीं लगता है, तो 18
तो ये 18 महीने तक आप कभी भी काम में ले सकते हैं इसको आराम से, आराम से, कुछ नहीं होता।
महीने तक इसमें कुछ भी नहीं होगा।
आपके जैसे घर में आप पानी की कमी हो गई गर्मियों में तो आप उसको उस टाइम पे यूज़ ले सकते हैं। कभी भी हरे की है तो उससे दूध बढ़ता है, दूध का टेस्ट बढ़ता है, मतलब हर चीज़ में ये बढ़िया चीज़ है।
अच्छा,
तो सर जैसा कि आपने बताया कि हम पशुओं को इस प्रकार का चारा खिलाते हैं, तो ये कौन सी नस्ल का चारा है?
ये है साहब नेपियर ग्रास है, इसका बीज मंगाया था अपन ने बेंगलोर से, और ये अपनी ज़मीन प्योर ऊसर ज़मीन थी, जिसमें अपना थोड़ा ये गोबर वोबर डालने से थोड़ा इसमें आया है, बाकी ऊसर ज़मीन में भी अपना ये चारा बढ़िया बैठ रहा है। और ये
तो किसान भाइयों को ये चारा उत्पादन करने के लिए इसमें देसी खाद का प्रयोग करना।
खाद का प्रयोग करें। और इसमें क्या होता है, इसके जैसे अपना गन्ना आता है ना, उस टाइप में इसके टुकड़े लगते हैं, गन्ने के जैसा बुआई होती है, पर एक बार लगाने से इसको 5 साल तक कोई खर्चा नहीं करना पड़ता। बस वो काटो, पानी पिलाओ और काटो।
तो अभी इसकी हाइट ये है,
इसकी हाइट और ऊपर हो जाएगी, इसकी हाइट कम से कम भी 8 फुट 9 फीट तक हाइट का जाएगा।
अगर 8-9 फीट हाइट होने में ये कितना समय लेता है
ये इसकी 40 दिन में 45 दिन के अंदर कटान आती है।
और पानी पिलाने का क्या शेड्यूल रहता है?
पानी अपने तो स्प्रिंकलर से पिलाते हैं इसको, तो हर 7 दिन में 10 दिन में पानी स्प्रिंकलर से पीता है। वैसे अगर नीचे से पानी पिलाया जाए तो उसको 15 दिन में एक पिलाई चाहिए इसको।
तो सर आप हमें ये बताइए कि ये डोल आपने जो खेत के अंदर रख रखी है ये क्यों रख रखी है?
ये इसमें गुड़ का पानी और VSD composer है, ये हमने गाज़ियाबाद से मंगाया था VSD composer. तो उसको मैं 200 लीटर ये पानी के अंदर 2 किलो गुड़ और VSD composer का घोल वो मिला के और इस फसल पे, सभी फसल पे छिड़का जाता है, ताकि उसमें ऑर्गेनिक रहती है वो चीज़, उसमें कोई अपन दवाई नहीं लगाते हैं। अपना 3 साल से अपन ने इस खेत में न यूरिया न DAP कोई किसी प्रकार का कोई पेस्टिसाइड यूज़ नहीं किया अपन ने।
जिस
तो और केवल यही अपना खाद है इसमें, ये संपूर्ण खाद है और गोबर और VSD composer बस।
आप सभी प्रकार के देसी तरीके अपनाते हैं जिससे कि
देसी तरीके अपनाते हैं, जिससे कुछ तो लागत नहीं आती इसमें, सस्ता है और बढ़िया चीज़ है। हर किसानों को यूज करना चाहिए ये VSD composer.
और अगर आप पशुओं को चारा खिलाते हो यूरिया का तो उससे पशुओं को नुकसान,
पशुओं को भी नुकसान होगा, उसके दूध की क्वालिटी भी बढ़िया नहीं आएगी। अपने को हम खुद भी वही पीते हैं जो सबको पिला रहे हैं, तो हम क्यों अपन क्यों उस बीमारी का घर साथ में रखें।
तो सभी किसान भाइयों को यही तरीका अपनाना चाहिए, देसी तरीका।
बिल्कुल वापस उसी पैटर्न पे आना पड़ेगा, पुरानी पद्धति पे आना पड़ेगा, वरना किसानों का जीवन भी दुखदाई वैसे ही है और ज़्यादा होगा, क्योंकि वो खर्चे में इतना हो जाता है। उसका एक DAP का कट्टा 1100 रुपये का, 2 किलो गुड़ भी इतना ही काम करता है। 2 किलो गुड़ 7 दिन आप रेगुलर उसको हिला दो, और VSD composer 20 रुपये की शीशी मंगाई थी वहाँ से, गाज़ियाबाद से, और एक बार बना लो पूरे, उससे फिर रेगुलर आगे से आगे कैरी करते रहो।
आपके फार्म में हमने देखा एक म्यूजिक सिस्टम लगा रखा है, ये क्यों लगा रखा है सर आपने?
ये म्यूजिक सिस्टम गायों के लिए म्यूजिक लगाया हुआ है साहब। इससे क्या होता है, गायें दिन भर तनाव रहित रहती है। जब ये खाना पीना उनका निपट जाता है, फिर ये म्यूजिक सिस्टम चला देते हैं हम, तो ये गायें बैठ के बिल्कुल तनाव रहित रहती है, इससे कोई स्ट्रेस फ्री रहती है।
तो उससे दूध में वृद्धि होती है अपने।
ये म्यूजिक सिस्टम पूरे दिन चलता है या कोई आपकी टाइमिंग?
नहीं, हमारे टाइम होता है शाम तक चलता है ये, दिन में 12 बजे के बाद चलेगा और शाम तक चलेगा ये।
करते हैं।
सर, अगर कोई किसान भाई डेयरी फार्म की शुरुआत करना चाहता है तो उसको सर्वप्रथम छोटे किसान तो छोटा फार्म में शुरू करेगा, तो उसके लिए अगर उसको कोई गाय की ज़रूरत हो तो आप उससे सेल कर सकते हो?
हाँ, हमारे पास गायें भी हैं, सेल की रहती हैं, क्योंकि अब हम 3 साल हो गए तो हमारी गायें और बछड़ियाँ भी बहुत बढ़ गई है। तो और मतलब जैसे जैसे हैं अलग अलग हमारे हर किस्म की गायें हैं यहाँ पे। तो जो भी किसान भाई ख़रीदना चाहते हैं तो आके देख जाएँ यहाँ पे। हमारा फार्म है मेरूकला अजमेर, मतलब ऐसा नहीं है,
देख सकता है, उसमें कोई हमें प्रॉब्लम नहीं है,
आपको इनकी पूरी जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इनके नंबर भी मिल जाएंगे, आप यहाँ पर आ सकते हैं, देख सकते हैं। अगर आप कोई किसान भाई गाय या कोई सी भी नस्ल की गाय खरीदने में इच्छुक हो तो आप देख सकते हैं और ले जा सकते हैं।
बिल्कुल कभी भी आ सकते हैं, हमें फ़ोन कर लें। और जैसे भी है जो ब्रीड की गायें हैं उस हिसाब से अवेलेबल रहती है।
और जो भी आपको जो भी पूरी जानकारी चाहिए कि कौन शुरुआत कैसे करे और इनसे आके पूछ सकते हैं आप।
बिल्कुल बिल्कुल, हम यही कहते हैं कि कोई किसान भाई कोई भी कोई डेयरी फार्म चालू करना चाहता है तो आराम से आके विज़िट करे, देखे कि कैसे क्या होता है। हम पूरा उनको जानकारी देंगे स्टार्टिंग से लेके, और मतलब आते भी हैं विजिटर्स हमारे यहाँ पे, तो हम लोग उनको जानकारी देते हैं और उनको हम कहते हैं कि भाई जैविक जितना ज़्यादा हो जैविक काम करें तो खुद के शरीर के हिसाब से बहुत बढ़िया रहता है, प्योर चीज़ काम में ले।
जानकारी देते हैं।
ये भी आपके पास कितने पशु दूध दे रहे हैं
अभी हमारे पशु दूध दे रहे हैं लमसम 20-22 पशु दूध दे रहे हैं।
और उनसे कितने लीटर दूध उत्पादन हो रहा है
उसमें हमारे अभी दूध उत्पादन है 225 करीब लीटर, मतलब पूरे दिन का उत्पादन कर रहे हैं हम लोग। और अभी मतलब 3-4 गायें हम लोगों ने सेल कर दी थी, वरना पहले 300 करीब था हमारा प्रोडक्शन।
और उसे सेल कहाँ पर कर रहे हो?
सेल हम लोग हमारे पास में शहर है केकड़ी, तो हम घर घर सप्लाई करते हैं, लड़के रखे हुए हैं तो डायरेक्ट वहाँ से उठाते हैं और सब अपने अपने घरों में डायरेक्ट देते हैं, क्योंकि कच्चा दूध है तो कच्चा दूध डायरेक्ट घरों में देना पड़ता है, स्टॉल वगैरह इनमें रखा नहीं सकते हम लोग।
तो आप पैकिंग भी करते हो ना सर?
हाँ, हम बिल्कुल पैक करके देते हैं, क्योंकि उसमें क्या है पूरा अपने को मालूम है कि अपन इतना अच्छा दूध पैक कर रहे हैं तो पूरी सिक्योरिटी के तौर पे, वरना तो डायरेक्ट can they सकते हैं, वो सस्ता पड़ता है, लेकिन कैन के अंदर कल को पानी मिला दिया या कुछ मिला दिया, इसलिए हम लोग यहीं से मतलब पूरी पॉली बैग थैली पैक करके और डायरेक्ट हम लोग घर पे सप्लाई करते हैं।
और कितने रुपए लीटर जा रहा है?
हम लोग 40 रुपये लीटर पे दे रहे हैं दूध।
और दूध के अलावा और भी कोई पनीर कुछ सप्लाई कर रहे हो?
नहीं नहीं, केवल दूध और जो बचता है हमारा, जो बचता है दूध उसका घी बना लेते हैं हम लोग। घी और दूध अभी तक यही दो हैं, बाकी वर्मी कंपोस्ट पे हम लोग का काम चल रहा है, वर्मी कंपोस्ट का काम भी करते हैं, और बाकी जो हमारे गोबर है वो खेतों में ही काम ले रहे हैं अभी हमारे।
सर, आप हमें ये बताइए कि अगर कोई भी आपसे घी खरीदना चाहिए तो उसकी क्या प्रोसेस रहेगी,
आपको घी ख़रीदना है तो आप हमें मोबाइल नंबर पे व्हाट्सअप कर दें, आपकी कितनी क्वांटिटी आपको लेनी है। हमारी 3 लीटर और 6 लीटर के अंदर पैकिंग रहती है, और इंडिया में कहीं भी आप बताएं, हम हमारे कुरियर के द्वारा घी उनके तक पहुंचा देंगे घर तक।
तो उनकी बुकिंग की क्या प्रोसेस रहेगी?
बुकिंग हमारे मोबाइल नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर दें। हमारा एड्रेस ये है, और इतना घी हमें चाहिए, तो हम हमारे हिसाब से देख लेते हैं हमारे पास अवेलेबल कितना है। अगर अवेलेबल है तो हम सेकंड डे कुरियर लगा देते हैं, और अगर अवेलेबल नहीं है तो हम उसको टाइम दे देंगे, 4 या 5 दिन 6 दिन जो भी रहेगा उस दिन के अंदर हम उसको अवेलेबल करा देंगे। और घी जो है हमारा पूरा जैविक घी है और A2 milk से ही बना हुआ घी है। और उसको दही जमा के भिलो के और जो मक्खन आता है और चूल्हे पे गर्म करते हैं हम लोग, गैस का भी यूज़ नहीं लेते हैं। बिल्कुल जो नेचुरल तरीका, जो नेचुरल घी है जो पहले के ज़माने में चलता था, वही घी हम लोग लोगों को प्रोवाइड कराते हैं। और इसमें पूरा मतलब जो अच्छे गुण होते हैं घी में वही सारे गुण हैं, क्योंकि हम लोग खिलाते पिलाते अच्छा हैं। बहुत सी गायें होती है जो सुबह सुबह किसान दुआरी करके और उनको गलियों में छोड़ देते हैं, तो वो वहाँ पे कचरा खाती हैं, सड़ा गुला खाती हैं, तो जो खाएगी वही उसका गुण दूध में आना है। तो हम लोग बढ़िया खिलाते हैं, गेहूं के जवारे खिलाते हैं, मक्के का साइलेज खिलाते हैं, अच्छा हरा हमारे यहाँ पे ऑर्गेनिक जो भी रहता है बिना दवाई का, वही काम में लेते हैं हम लोग।
तो उनको घी आपसे ऑर्डर करने के लिए मिनिमम कितना करना होगा?
मिनिमम आप ऐसा नहीं है कि आपको मतलब ये है कि हम लोग 1 किलो भी पहुंचाते हैं, लेकिन 1 किलो की कुरियर थोड़ी महंगी पड़ जाती है, तो बड़ा पैकेट रहता है तो उसके अंदर थोड़ा कॉस्टिंग कम आ जाती है। तो उन लोग के भी लिए सही है कि भाई जितना ज़्यादा मंगाएंगे उतना ज़्यादा उनकी कॉस्टिंग कम आएगी कुरियर की। बाकी ये कि 1 लीटर भी हम लोग अवेलेबल कराते हैं उनके घर तक।
अगर आपको 1 लीटर भी चाहिए तो ये अवेलेबल करा देंगे, लेकिन उससे आपके कोरियर का कॉस्ट बढ़ेगा। तो आप कोशिश करिए कम से कम 5 किलो तो।
कुरियर कॉस्ट बढ़ जाएगा। हाँ, मतलब 3 लीटर मिनिमम, 3 लीटर, आप 3 लीटर की कोशिश करें, 3 लीटर हो जाए, ऊपर 6 लीटर की पैकिंग हम लोग के, आप जितना चाहेंगे हम लोग कुरियर करवा देते हैं।
और कितने दिन तक पहुंच जाता है वैसे?
अभी मतलब आप मानिए कि मैक्सिमम 5 दिन के अंदर हम लोग कहीं भी मंगाएं आप ऑल इंडिया में सप्लाई कर देते हैं हम लोग।
आपके पास 3 या 4 दिन में घी पहुंच जाएगा, आप निश्चित रहिए। ये एकदम से प्योर घी है, देसी गाय का घी है। और इसकी क्या कॉस्ट रहती है वैसे?
हम लोग देखो 1500 रुपये लीटर में इसको हम बेचते हैं। मतलब आप कहीं भी बोलें, कुरियर वुरियर सब खर्चा हमारा रहता है।
ये एकदम से शुद्ध घी है, इसके अंदर किसी भी प्रकार की मशीनरी का उपयोग नहीं किया गया।
बिल्कुल प्योर है, कुछ भी नहीं है, मतलब पूरा हाइजीन मेंटेन करते हैं हम लोग। हमारे जो दूध निकलता है वो मिल्किंग मशीन से निकलता है, उसमें पूरा हाथ कहीं टच नहीं करता है। और ठंडा होके मतलब ये बाद में हम जमा के इसको दही बना के मक्खन निकाल के और चूल्हे पे गर्म करते हैं। ये हमारी खासियत है कि चूल्हे पे गैस का भी काम नहीं करते हम। जो नेचुरल तरीका है वही हम लोग पूरा यूज़ करते हैं। हम हमारे घर में भी यही खाते हैं और दूसरों को भी यही खिलाते हैं।